नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से IND Hindi tech channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में आपको एक नया पोर्टल के बारे में बताने जा रहा हूं जो गवर्नमेंट की तरफ से लॉन्च किया गया है, जिसका नाम रखा गया है e pramaan. E pramaan portal एक ऐसा पोर्टल है जहां पर आप अकाउंट बनाते हैं तो आपका एक ही अकाउंट सारे जगह काम करता है, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई सर्विस हो या फिर स्कीम हो या स्टेट गवर्नमेंट की कोई सर्विस हो या स्कीम हो, यही अकाउंट से आप वहां पर भी एक्सेस कर सकते हैं। अलग-अलग राज्यों के लिए अलग-अलग वेबसाइट, अलग-अलग स्कीम, अलग-अलग सर्विसेज रहती है और उसके लिए अलग-अलग पोर्टल रहती हैं। अब जहां पर भी काम रहता है उस पोर्टल पर आप जाते हो और उसके बाद आप अकाउंट बनाकर उसके बाद लॉगिन करके वहां पर एक्सेस करते हो जो भी सर्विसेज होती है और जो भी स्कीम होता है उसे। लेकिन जो ई पोर्टल लॉन्च किया गया है एक सिक्योरिटी और ऑथेंटिकेशन के बेस पर वो लॉन्च किया गया है। मतलब यहां पर आप अकाउंट बना लेते हैं तो आपको कहीं भी कोई भी पोर्टल एक्सेस करने के लिए अलग से अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं होगा। आप इस अकाउंट का यूजर नेम और पासवर्ड दर्ज करके वहां पर भी सर्विसेज एक्सेस कर सकते हैं या स्कीम को ले सकते हैं और लॉगिन कर सकते हैं। सारे सर्विसेज आपको मिलेंगी, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की बात हो या सेंट्रल गवर्नमेंट की बात हो। तो क्यों ना हम लोग एक बार इस पोर्टल को डिटेल में जानें और मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि कैसे आप अकाउंट को बना सकते हैं और कैसे आप अलग-अलग स्टेट के पोर्टल पर जहां पर आप सर्विस का लाभ उठाना चाहते हैं वहां पर उठा सकते हैं। ध्यान से आप इस वीडियो को देखेंगे। अभी आप देख सकते हैं e pramaan का यही पोर्टल है जो कि a national e authentication service बताई गई है। Ministry of electronics and information technology government of India की तरफ से ये चीजें लाई गई है। देखिए यहां पर अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले तो होम पेज पर आइए, उसके बाद सर्विसेज, यूजर registration, इस पर आप क्लिक करिए। इसके बाद सबसे पहले तो आपको अपना मोबाइल नंबर दर्ज करना है और जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। मोबाइल पर आए हुए ओटीपी को दर्ज करके वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना नाम दर्ज करना है। मैं फटाफट अपना नाम दर्ज कर देता हूं। जो आपका नाम है वो आप यहाँ पर दर्ज कर देंगे। उसके बाद यूज़र नेम आपको दर्ज करना है जो यूनिक होना चाहिए। जैसे मैं कुछ भी अभी ही दर्ज कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर बता दिया गया कि यूज़र नेम अवेलेबल है, तो आप अपने मन से जो अवेलेबल यूज़र नेम हो, यानी पहले से वो यूज़र नेम बना हुआ नहीं होना चाहिए, एक यूनिक यूज़र नेम आपको बनाना है, सिलेक्ट करना है। तो आप एक यूनिक यूज़र नेम यहाँ पर डालेंगे, अगर अवेलेबल रहता है तभी आप उस यूज़र नेम से अपना ये नया वाला बना सकते हैं। उसके बाद आपको एक पासवर्ड यहाँ पर दर्ज करना है, जो भी आपका पासवर्ड रहेगा। यहाँ पर कम से कम आठ कैरेक्टर लंबा होना चाहिए, जिसमें upper case, lower case, numeric, alphabet character होना चाहिए, ठीक है।
स्पेस आपको नहीं दर्ज करना है और वही पासवर्ड यहाँ पर दर्ज करेंगे। उसके बाद जेंडर को सिलेक्ट करेंगे, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर दर्ज कर देनी है, जिसमें आपको डेट दर्ज कर देनी है, उसके बाद मंथ दर्ज कर देनी है और उसके बाद जो भी ईयर है उस तरह से आप दर्ज कर देंगे। पर्सनल मैसेज, पर्सनल मैसेज आप दर्ज करेंगे। जब भी आप लॉगिन करने जाएंगे उस समय आपका पर्सनल मैसेज यहाँ पर शो हो जाएगा, तो आप कुछ भी यहाँ पर पर्सनल मैसेज दर्ज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कैप्चा जो यहाँ पर प्लस करके जो भी कैप्चा आएगा वो आपको यहाँ पर लिख देना है और लिखने के बाद आपको साइन अप बटन पर क्लिक कर देना है। लेकिन इससे पहले आपको यहाँ पर टीएनसी एक्सेप्ट करना होगा। साइन अप पर क्लिक करने के बाद आपका registration सक्सेसफुल हो जाता है। मोबाइल फ़ोन पर भी एक एसएमएस आपको मिल जाएगा और यहाँ पर आपका registration सक्सेसफुल हो चुका है ऐसा बता दिया जाता है। अब यहाँ से आप कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर लेंगे। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि केंद्र सरकार का जितने भी सेवाएं हैं उससे जुड़ा हुआ जो पोर्टल बनाया गया है उसमें से कुछ पोर्टल यहाँ पर ऐड किया गया है और धीरे-धीरे करके और भी ऐड किया जाएगा, घबराए नहीं, नया है, धीरे-धीरे और भी ऐड किया जाएगा जितने भी पोर्टल है। उसके बाद राज्य सरकार की जितने भी सेवाएं हैं उसके लिए जो भी पोर्टल है वो भी यहाँ पर ऐड किया गया है। आप देखेंगे कॉर्नर में आपको सेंट्रल सर्विस पर क्लिक करोगे सर्विसेज पर तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जितने भी सर्विसेज है वो दिखाई देगा। और यहाँ पर बाकी जो, जो भी स्टेट के आप निवासी हो, जिस स्टेट की सेवाएं यानी जो सर्विसेज है वो यहाँ पर एक्सेस करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, लॉगिन करना चाहते हैं, पोर्टल पर जाना चाहते हैं, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकती हैं। जैसे मैं यहाँ पर बिहार पर क्लिक करता हूँ, अब आप देखेंगे बिहार सरकार की जो भी सर्विसेज है, जो भी पोर्टल है यहाँ पर ऐड कर दी गई है और जितने भी बचे हुए पोर्टल रहेंगे वो भी बहुत जल्द यहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा। तो मैं आपको एक पोर्टल पर यहाँ पर दिखाता हूँ लॉगिन करके कैसे आप लॉगिन कर सकते हैं और सर्विसेज ले सकते हैं। जैसे यहाँ पर जो है राजस्थान की एक पोर्टल है जिस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद लॉगिन करने का ऑप्शन यहाँ पर आप देखेंगे meri pehchan, लॉगिन विथ meri pehchan और e pramaan ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर e pramaan वाले ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ। e pramaan वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड दर्ज करना है। जो आप e pramaan का यूजर नेम और पासवर्ड बनाए होंगे वो यूजर नेम और पासवर्ड आपको दर्ज करना है और फिर साइन इन बटन पर क्लिक कर लेना है। जब आप साइन इन बटन पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से यहाँ पर लॉगिन हो जाते हैं। इसके लिए अलग से आपको यूजर नेम और पासवर्ड बनाने की आवश्यकता नहीं होता है और जितने भी सर्विसेज है वो यहाँ पर दिख गया है और मैं इसे एक्सेस कर सकता हूँ। ठीक है, तो इस प्रकार से काफ़ी यहाँ पर आपको आसान हो जाता है कि एक ही जगह, एक ही पोर्टल पर आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड बनाएं और जितने भी केंद्र सरकार की सेवाएं हैं, राज्य सरकार की सेवाएं हैं, उन सभी को आप एक्सेस करें। एक बार लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आप लॉग आउट जब तक नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिक लॉगिन रहता है। जैसे सर्विस प्लस पर मैं थोड़ा देर पहले लॉगिन किया हूँ, ठीक है, और आप देखेंगे यहाँ पर लॉगिन है। जब तक मैं लॉग आउट नहीं करूँगा यहाँ से लॉग आउट नहीं होगा। और एक और बात बता दूं, जैसे यहाँ पर मोबाइल सेवा स्टोर, ठीक है, यहाँ पर भी लॉगिन का ऑप्शन आ गया, यहाँ पर आपको मिल जाता है Sign in using e Pramaan meri pehchaan, तो इस पर आपको क्लिक करना है और देखिए यहाँ पर लॉगिन हो गया क्योंकि मैं पहले से इसमें लॉगिन था। अब यहाँ पर जो भी सर्विसेज है उसका लाभ उठा सकते हैं, जैसे आप अपने एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाकर यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, क्योंकि ये गवर्नमेंट की सर्विसेज है, गवर्नमेंट की पोर्टल है और यहाँ पर बिल्कुल फ्री में आप अपना एप्लीकेशन बनाकर अपलोड कर सकते हैं और फिर कोई डाउनलोड भी कर सकता है। प्ले स्टोर वाली सर्विसेज है, लेकिन प्ले स्टोर पर पैसे लगते हैं, लेकिन ये ऐप स्टोर पर आपको देना नहीं पड़ेगा। तो कंप्लीट मैंने जानकारी दे दी है कैसे अकाउंट बनाना है, कैसे सेवाएं की लाभ उठानी है, आप लोग समझ के होंगे। अगर कोई दिक्कत होता है तो वीडियो के नीचे आप कमेंट करके बताएंगे, दिक्कत नहीं होता है तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। मिलता हूं फिर एक नए वीडियो में, अपने साथी दोस्तों तक भी शेयर करें, कोई समस्या सवाल हो जरूर कमेंट करें। धन्यवाद।